हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online study academy में। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं online study academy की तरफ से। तो दोस्तों, रोजगार समाचार का नया अंक प्रकाशित हो चुका है जो कि 14 अगस्त से 20 अगस्त 2021 के लिए है। और इस अंक में जितने भी इंपॉर्टेंट जॉब्स की नोटिफिकेशन है उसको हम डिस्कस करेंगे, देखेंगे क्या कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स रखी गई हैं फॉर्म भरने की, लास्ट डेट क्या है, एग्ज़ाम की डेट क्या है, फ़ीस क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो ये सब कुछ डिस्कस करेंगे हम। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम नीट 2021 की बात कर लेते हैं। ये जो परीक्षा है इसका संशोधित प्रारूप दिया गया है। ये जो परीक्षा है ये पेन पेपर मोड में तेरह भाषाओं में आयोजित की जाएगी। इस साल एक प्रश्न पत्र होगा जिसमें भौतिकी, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान से 180 बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद इंपॉर्टेंट डेट्स दी हुई हैं, इसे देखते हैं। तो जो परीक्षा के शहर की घोषणा है ये 20 अगस्त 2021 को की जाएगी और जो नीट का प्रवेश पत्र होगा ये परीक्षा से तीन दिनों पहले अवेलेबल हो जाएगा। जो परीक्षा तिथि है ये 12 सितंबर 2021 रखी गई है और जो ओ एम आर सीट है इसका प्रदर्शन और इसके अलावा जो परिणाम की घोषणा है ये आने वाले दिनों में नोटिफिकेशन में आ जाएगी इसकी डेट। और जो नीट की आधिकारिक वेबसाइट है ये है NEET dot N T A dot N I C dot in. फिर देखिए, राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान ने यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला है। तो उन्होंने सहायक प्रोफेसर के पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं, जिसके लिए न्यूनतम वेतनमान सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये प्रति माह रखा गया है। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर में सहायक प्रोफेसर की एक पद है, सहायक प्रोफेसर इलेक्ट्रॉनिक्स एवं कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की एक पद है और सहायक professor computer science and engineering का एक पद है। ठीक है, इसको जो ऑनलाइन करने का वेबसाइट है यह है W W W dot N I T T R C H D dot A C dot in और जो लास्ट डेट है ये सत्रह सितंबर 2021 रखी गई है और जो आवेदन की लिंक है ये पाँच अगस्त से खुल चुकी है ऑलरेडी। इसके बाद दिल्ली विश्वविद्यालय इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस से रोजगार सूचना आई है। यहाँ पे Maharshi Kanad post doctoral fellowship की नोटिफिकेशन निकाली गई है, जिसकी अंतिम तिथि यहाँ पे तेईस अगस्त रखी गई है। यहाँ पे आप तेईस अगस्त तक I O E dot D U dot A C dot in में जाके अप्लाई कर सकते हैं इस फेलोशिप के लिए। इसके बाद है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान भिलाई का नोटिफिकेशन। यहाँ पे IT Bhilai staff भर्ती की नोटिफिकेशन निकाली गई है। यहाँ पे पंजीयक अनुबंध आधार पर एक यहाँ पे पद है, श्रेणी अनारक्षित, जिसकी अधिकतम आयु सीमा संतावन वर्ष रखी गई है। और जो यहाँ पे वेतन रखा गया है ये एक लाख चवालीस हज़ार दो सौ रुपये रखा गया है। सहायक का वेतनमान है यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये, जिसकी जो पद हैं ये पाँच हैं और इसकी अधिकतम आयु बत्तीस वर्ष रखी गई है। कनिष्ठ सहायक की दो पद हैं यहाँ पे, इक्कीस हज़ार सात सौ वेतनमान है, तीस वर्ष जिसकी अधिकतम आयु सीमा रखी गई है। इसके बाद यहाँ पे तकनीकी पद की बात करते हैं तो कार्यकारी अभियंता यहाँ पे एक पोस्ट है, सड़सठ हज़ार सात सौ इसकी पेमेंट है और चालीस वर्ष एज लिमिट रखी गई है। वरिष्ठ कंप्यूटर इंजीनियर यहाँ पे एक पोस्ट है जिसकी छप्पन हज़ार एक सौ यहाँ पे पेमेंट रखी गई है और अधिकतम आयु चालीस वर्ष रखी गई है। यहाँ पे तकनीकी में कनिष्ठ अधीक्षक की जो पोस्ट है ये तीन हैं, जिनकी अधिकतम उम्र पैंतीस वर्ष रखी गई है और जो पेमेंट है ये पैंतीस हज़ार चार सौ रखी गई है। और तकनीकी सहायक यहाँ पे एक पोस्ट निकाली गई है, इसकी पेमेंट है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये और बत्तीस साल इसकी एज लिमिट रखी गई है। जो ऑनलाइन आवेदन है ये तेईस सात दो हज़ार इक्कीस से शुरू होगा और जो अंतिम तिथि है ये बीस आठ दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। इसके बाद है राष्ट्रीय शर्करा संस्थान यानी कि नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट। तो इन्होंने भी एक रिक्ति परिपत्र निकाला है जिसमें एक प्रवर श्रेणी लिपिक की पद का नोटिफिकेशन दिया गया है जिसकी आयु सीमा छप्पन वर्ष रखी गई है और जो पेमेंट रखा गया है ये पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये रखा गया है। फिर यहाँ पे तटरक्षक मुख्यालय ने एक नोटिफिकेशन निकाली है जहाँ पे चार्जमैन का यहाँ पे रिक्ति भरने के लिए आवेदन मांगा गया है। तो जो यहाँ पे रिक्तियाँ हैं ये नौ हैं, यानी कि नौ पोस्ट हैं और जो वेतन है ये पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये रखा गया है। इसको आवेदन करने के लिए आप Indian coast guard dot G O V dot in में जाके अप्लाई कर सकते हैं। और जो आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि है वो ये जो प्रकाशन निकाला गया है, जिस दिन ये एडिशन निकाला गया है उसके तीस दिनों के अंदर है। इसके बाद यहाँ पे राष्ट्रीय कृषि विस्तार प्रबंधन संस्थान ने यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला है, रोजगार सूचना। यहाँ पे कुछ पद हैं जैसे कि निदेशक है कृषि विपणन के, एक पद है यहाँ पे जिसका वेतनमान है एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये रखा गया है। इसके बाद है अनुसंधान एसोसिएट कृषि विस्तार के एक पद, अनुसंधान एसोसिएट ज्ञान प्रबंधन का एक पद है, कनिष्ठ स्टेनोग्राफर का एक पद है और सहायक कैशियर का एक पद है। इनके जो वेतनमान है ये आप सामने लिखे हुए हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये जो एप्लीकेशन है इसको अप्लाई करने के लिए अगर आप ग्रुप सी के पद को अप्लाई कर रहे हैं तो तीन सौ रुपये फ़ीस रखी गई है, ग्रुप बी के पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो पाँच सौ फीस रखी गई है और जो ग्रुप ए के पद हैं इसके लिए एक हज़ार रुपये रखी गई है। और जो अंतिम तिथि है तो इस समाचार में इसका जो ये प्रकाशन हुआ है इसके तीस दिनों तक इसकी डेट रहेगी अप्लाई करने की, इसके तीस दिनों के अंदर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। फिर है यहाँ पे अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गोरखपुर, तो यहाँ पे चिकित्सा अधीक्षक, इसके अलावा वित्तीय सलाहकार, अधीक्षक अभियंता, कार्यकारी अभियंता इलेक्ट्रिकल, कार्यकारी अभियंता सिविल, सहायक परीक्षा नियंत्रक, प्रशासनिक अधिकारी और लेखाधिकारी, इन सभी के एक एक पदों के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया है। इसको आप इसकी वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो पेपर प्रकाशित हुआ है जिसकी हम विश्लेषण कर रहे हैं फ्राइडे को, यानी कि तेरह तारीख को, ठीक है, तो तेरह तारीख को ये प्रकाशित हुआ है, तो तेरह तारीख से पैंतालीस दिनों के भीतर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए वस्त्र मंत्रालय ने निकाला है विकास आयुक्त हथकरघा कार्यालय से एक नोटिफिकेशन, जिसके तहत यहाँ पे उप या क्षेत्रीय प्रवर्तन अधिकारी के दो पदों पे नियुक्ति की नोटिफिकेशन भेजी गई है। तो इसके लिए जो पेमेंट रखा गया है ये सड़सठ हज़ार सात सौ से दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये रखा गया है। आवेदन कैसे करना है, W W W dot handlooms dot N I C dot in पर आप जाके आप इस पद पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग ने नोटिफिकेशन निकाला है कि सम्मिलित रक्षा सेवा परीक्षा दो दो हज़ार इक्कीस का जो है ये ऑर्गेनाइज कराया जाएगा चौदह नवंबर 2021 को, ठीक है। तो 2022 में प्रारंभ होने वाले भारतीय सैनिक अकादमी, नौसेना अकादमी तथा वायुसेना अकादमी के कोर्सों तथा अक्टूबर 2022 से प्रारंभ होने वाले अधिकारी प्रशिक्षण अकादमी चेन्नई कोर्स में पुरुष एवं महिला भर्ती हेतु 14 नवंबर 2021 को ये सम्मिलित रक्षा सेवा परीक्षा दो जो है ये आयोजित की जाएगी। और इसकी जो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है आप U P S C dot G O V dot in पर जाके ले सकते हैं। चार अगस्त 2021 से ये इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हो चुकी है और जो फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि है ये 24 अगस्त 2021 रखी गई है। इसके बाद यूपीएससी ने एक और नोटिफिकेशन निकाला है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम श्रम तथा रोजगार मंत्रालय में उप निदेशक के एक सौ इक्यावन पदों के लिए रिक्तियाँ निकाली गई हैं और इसकी जो लास्ट डेट है आवेदन पत्र करने की, आवेदन पत्र भरने की, ये दो सितंबर 2021 रखी गई है। और जो पेमेंट रखी गई है, पेमेंट आपकी जो इन्फॉर्मेशन है ये दी गई है कि सातवें केंद्रीय वेतन आयोग के अनुसार वेतन मैट्रिक्स में लेवल दस के अनुसार दी जाएगी। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, वहीं पे आपको अप्लाई भी करना है। जो एज लिमिट रखी गई है ये पैंतीस वर्ष रखी गई है। इसके बाद यूपीएससी ने यहाँ पे एक और नोटिफिकेशन निकाला है भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण संस्कृति मंत्रालय में सहायक कीपर के पद का। तो यहाँ पे एक अनुसूचित जनजाति का पद है और एक अन्य पिछड़ा वर्ग का पद है। वेतनमान सातवें केंद्रीय वेतन आयोग के अनुसार दिया जाएगा। आयु सीमा जो है ये पैंतीस वर्ष रखी गई है अनुसूचित जनजाति के लिए और तैंतीस वर्ष रखी गई है अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए। जो अंतिम तिथि है इसके लिए भी दो सितंबर रखी गई है। और वेतनमान और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड का नोटिफिकेशन है। यहाँ पे 480 प्रशिक्षुओं के अनुबंध सेवाओं प्राप्त करने के लिए अधिसूचना जारी की गई है। तो यहाँ पे 480 वैकेंसीज निकली हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड में। आगे देखते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में। तो प्रशिक्षुओं को यहाँ पे न्यूनतम वर्ष रखा गया है, एज लिमिट अठारह वर्ष और मैक्सिमम चौबीस वर्ष रखा गया है। इसके बाद यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिया गया है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं अपनी एलिजिबिलिटी के अनुसार। नीचे देखते हैं आवेदन कैसे करना है, तो आप वेबसाइट पे जाके I O C L dot com पे अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन प्राप्त करने के लिए पोर्टल खोलने की तिथि तेरह अगस्त 2021 से शुरू हो चुकी है और अंतिम तिथि है अट्ठाईस अगस्त तक, ठीक है। अधिक जानकारी आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी।
इसके बाद केंद्रीय पादुका प्रशिक्षण संस्थान ने नोटिफिकेशन निकाला है, तो यहाँ पे दीर्घ अवधि के पाठ्यक्रमों हेतु प्रवेश प्रारंभ हो चुके हैं। तो फुटवेयर उत्पादन प्रौद्योगिकी में उन्नत प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम जो है ये बारह महीने का है। इसकी आयु अधिकतम वर्ष पैंतीस रखी गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस और योग्यता होने चाहिए इसके लिए दसवीं पास। फिर है फुटवेयर डिज़ाइन एवं उत्पाद विकास में उन्नत सर्टिफिकेट कोर्स, इसकी अवधि भी है बारह महीने की, योग्यता है बारहवीं पास, एज लिमिट है पैंतीस और लास्ट डेट है नौ नौ दो हज़ार इक्कीस। जूते डिज़ाइन और उत्पादन में प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम ये छः महीने का है, इसके लिए भी अधिकतम आयु जो है ये पैंतीस वर्ष रखी गई है। योग्यता चाहिए दसवीं पास और लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस। फिर है फुटवेयर निर्माण और डिज़ाइन में डिप्लोमा, तो इसका जो अवधि है ये चौबीस महीने का है, एज लिमिट है सत्रह से पच्चीस साल, योग्यता चाहिए बारहवीं पास और लास्ट डेट है छब्बीस नौ दो हज़ार इक्कीस। फिर है जूते प्रौद्योगिकी में स्नातकोत्तर डिप्लोमा, तो इसके लिए कोई भी स्नातक अप्लाई कर सकते हैं। अधिकतम आयु पैंतीस वर्ष रखी गई है, कोर्स का ड्यूरेशन है अठारह महीने का और लास्ट डेट है एक दस दो हज़ार इक्कीस। फिर है जूते प्रौद्योगिकी में पोस्ट डिप्लोमा, इसे भी कोई भी डिप्लोमा धारक जो है अप्लाई कर सकते हैं। अधिकतम आयु पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। कोर्स का ड्यूरेशन है बारह महीने का और लास्ट डेट है एक दस दो हज़ार इक्कीस। चमड़े का सामान बनाने वाला, इसके लिए योग्यता चाहिए दसवीं पास, अधिकतम आयु है पैंतीस वर्ष, इस कोर्स का ड्यूरेशन है बारह महीने का और लास्ट डेट है एक दस दो हज़ार इक्कीस। फिर यहाँ पे मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय का नोटिफिकेशन है। यहाँ पे कार्मिक सहायक की यहाँ पे पोस्ट निकली है। टोटल बाईस पोस्ट है यहाँ पे, जिनका पेमेंट छब छत्तीस हज़ार दो सौ से एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ रखा गया है। इसको ऑनलाइन आवेदन शुरू करने की जो तिथि है सत्रह आठ दो हज़ार इक्कीस है और जो लास्ट डेट है ये तीस नौ दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। और जो प्रारंभिक परीक्षा की तिथि है और मुख्य परीक्षा की तिथि है इसे बाद में वेबसाइट के थ्रू, नोटिफिकेशन के थ्रू जारी कर दिया जाएगा डेट। फिर यहाँ पे राइट्स लिमिटेड, ये भारत सरकार का ही एक उद्यम है, इन्होंने भी नोटिफिकेशन निकाला है। तो ये जो नोटिफिकेशन है ये प्रशिक्षु के लिए निकाला गया है। तो सबसे पहले स्नातक अभियंता प्रशिक्षु सिविल अभियांत्रिकी में पच्चीस पोस्ट हैं। फिर स्नातक अभियंता प्रशिक्षु यांत्रिक अभियांत्रिकी में पंद्रह पोस्ट हैं। फिर स्नातक अभियंता प्रशिक्षु वैद्युत अभियांत्रिकी में यहाँ पे आठ पोस्ट हैं। अभियंता सिविल यहाँ पे पच्चीस पोस्ट हैं। अभियंता यांत्रिक पंद्रह पोस्ट और अभियंता वैद्युत आठ पोस्ट। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो शैक्षिक योग्यता माना मांगा गया है, तो यहाँ पे देखिए योग्यता जो अनुभव मांगा गया है तो J E T civil, G E T यांत्रिकी और जी ई टी वैद्युत में शून्य अनुभव मांगा गया है, जबकि अभियंता जो है सिविल, यांत्रिक और वैद्युत दोनों में ही दो दो साल का अनुभव मांगा गया है। आयु सीमा जी ई टी में जो है तीनों ही ब्रांचेस में तीस वर्ष आयु सीमा रखी गई है और अभियंता में जो आयु सीमा है ये बत्तीस वर्ष रखी गई है।
यहाँ पे देखिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो W W W dot rights dot com पे आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। जो ऑनलाइन अप्लाई करने की डेट है ये शुरू हो चुकी है तीस सात दो हज़ार इक्कीस से, और जो लास्ट डेट है ये पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। और जो चयन प्रक्रिया है इसकी डेट जो है ये बाद में सूचित की जाएगी नोटिफिकेशन के द्वारा। फिर यहाँ पे देखिए सी एस आई आर हिमालय जैव संसाधन ने नोटिफिकेशन निकाला है और जो नोटिफिकेशन है इसमें अप्लाई करने की अंतिम तिथि रखी गई है तेरह तीन दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे जो पेमेंट रखी गई है ये सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ रखी गई है, प्लस पालमपुर पर देय भत्ते भी होंगे। उसके अलावा जो यहाँ पे पोस्ट हैं, यहाँ पे वैज्ञानिक की पोस्ट हैं अलग अलग ट्रेड में, जैसे कि tea chemistry, traditional knowledge, phytochemistry, fungus mushroom, food technology, plant tissue culture, plantation and farm management, material chemistry, scientific communication और मास कम्युनिकेशन। तो यहाँ पे अलग अलग ट्रेड में वैज्ञानिक की पोस्ट है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी की दो पोस्ट हैं, जनरल फिजिशियन, इसके लिए जो पेमेंट रखा गया है सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये है। इसके बाद यहाँ पे तकनीकी सहायक की पोस्ट निकली हैं, जिसकी पेमेंट है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो तकनीकी सहायक अलग अलग फील्ड में मांगे गए हैं, जैसे फील्ड प्लांटेशन क्रॉप्स में, जैव प्रौद्योगिकी में, कंप्यूटर विज्ञान आईटी में, बिजनेस डेवलपमेंट में, प्लांट विज्ञान में, फूड विज्ञान, फूड टेक्नोलॉजी, फूड प्रोसेसिंग। तो इन सब पोस्ट पे आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट मैंने आपको बता दी, तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस से डेट रखी गई है और वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अंतरिक्ष विभाग, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम ने नोटिफिकेशन निकाली है। यहाँ पे कनिष्ठ अनुवादक अधिकारी की पोस्ट है, एक पद है, जिसका पेमेंट जो है ये पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये रखा गया है। यहाँ पे इसकी योग्यता है, योग्यता आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे देखते हैं कि इसे अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहले तो डेट देख लीजिए, सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस से लेके आप तीस आठ दो हज़ार इक्कीस के बीच में इसमें अप्लाई कर सकते हैं और W W W dot V S S C dot G O V dot in पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग यानी कि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने नोटिफिकेशन निकाली है। यहाँ पे संयुक्त निर्देशक अनुसंधान की एक पोस्ट है, ज्येष्ठ अनुसंधान अधिकारी की दो पोस्ट है, पुस्तकालय अध्यक्ष की एक पोस्ट है, सहायक लेखा अधिकारी की दो पोस्ट है और कार्यक्रमण सहायक की तीन पोस्ट है। एक पोस्ट है लेखाकार की, तीन पोस्ट है अनुसंधान सहायक की, कनिष्ठ लेखाकार की यहाँ पे दो पोस्ट हैं, एक पोस्ट है सहायक पुस्तकालय अध्यक्ष की और आशुलिपिक श्रेणी घा की यहाँ पे नौ पोस्ट हैं। तो जो इनका पेमेंट है लगभग पच्चीस हज़ार पाँच सौ से शुरू होके मैक्सिमम जा रहा है दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये तक। तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग पे बैंड रखा गया है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इसको अप्लाई करने के लिए आप वेबसाइट पे जाके चेकआउट कर सकते हैं नोटिफिकेशन को W W W dot N H R C dot N I C dot in पे।
फिर देखिए, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग भारत सरकार ने एक नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया है, जहाँ पे अलग अलग यहाँ पे पद निकाले गए हैं। तो देखिए कौन कौन से पद हैं यहाँ पे। तो लेखाधिकारी का एक पद है, कोर्ट मास्टर का एक पद है, अनुभाग अधिकारी का एक पद है, सहायक के यहाँ पे चार पद हैं, इसके अलावा निजी सहायक का एक पद है। और जो वेतनमान रखा गया है ये पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से शुरू होता है और एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक जाता है मैक्सिमम। अलग अलग पोस्ट के अलग अलग पेमेंट आप चेक कर सकते हैं। इसकी जो आवेदन करने की अंतिम तिथि है ये पंद्रह दस दो हज़ार इक्कीस रखी गई है और आप website N C D R C dot N I C dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने नोटिफिकेशन जारी की है। यहाँ पे तकनीकी सहायक पी के वी वाई योजना के दो और मृदा स्वास्थ्य कार्ड के एक यहाँ पे पोस्ट हैं, जिनका पारिश्रमिक प्रतिमाह जो है बयालीस हज़ार रुपये रखा गया है। साथ में वाहन सुविधा है। लेखाकार यहाँ पे तीन रिक्तियाँ हैं, बयालीस हज़ार रुपये प्रतिमाह पेमेंट रखी गई है। कनिष्ठ तकनीकी अधिकारी उत्पादन का एक पोस्ट है, इसका बावन हज़ार पेमेंट रखा गया है। कनिष्ठ विपणन अधिकारी की एक पोस्ट है जिसकी पेमेंट है बावन हज़ार प्रतिमाह। कार्यालय प्रबंधक की एक पोस्ट है जिसकी वेतनमान है बावन हज़ार रुपये प्रतिमाह। तो ये जो आवेदन है ये छब्बीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक पहुंच जाना चाहिए, मतलब लास्ट डेट है छब्बीस आठ दो हज़ार इक्कीस। और अधिक जानकारी के लिए आप agricoop dot N I C dot in पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम लिमिटेड ने यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया है। यहाँ पे अलग अलग पोस्ट निकाले गए हैं, जैसे कि उप महाप्रबंधक सुरक्षा, उप महाप्रबंधक सूचना प्रौद्योगिकी, उप महाप्रबंधक मानव संसाधन, उप महाप्रबंधक वित्त, उप महाप्रबंधक राजस्व, उप महाप्रबंधक सिविल ट्रैक। इसके अलावा उप महाप्रबंधक सिविल ट्रैक हो गया, engineering associate two, engineering associate two, एक सिविल ट्रैक का है, एक सुरक्षा का है, कार्यकारी राजस्व, कार्यकारी मानव संसाधन, कार्यकारी वित्त, कार्यकारी सिविल ट्रैक, कार्यकारी सूचना प्रौद्योगिकी। तो जो एज लिमिट रखी गई है ये पचास रखी गई है किसी की पोस्ट के लिए, किसी पोस्ट के लिए चालीस है। और जो अनुभव है किसी में आठ वर्ष मांगा गया है, किसी में तीन वर्ष मांगा गया है। तो आप इस नोटिफिकेशन से पढ़ सकते हैं, अपने एलिजिबिलिटी के अनुसार अप्लाई करिएगा। अप्लाई करने की अंतिम तिथि है ये नोटिस जारी होने के पच्चीस दिनों के भीतर। इसके बाद यहाँ पे विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने नोटिफिकेशन जारी किया है। यहाँ पे तेरह पदों पे नियुक्तियों के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया है। जो वेतनमान है ये सड़सठ हज़ार सात सौ से दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये रखा गया है। तो यहाँ पे कुल रिक्तियों की संख्या पहले नौ है, जिसमें यांत्रिक इंजीनियर, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग, भौतिकी, रसायन विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान और गणित शामिल है। और इसके बाद वैज्ञानिक डी का भी एक पद है जिसका वेतनमान रखा गया है अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये। और ये जो पद हैं इनकी संख्या है तीन, रसायन विज्ञान और भौतिकी मिला के। फिर यहाँ पे एक पद है वैज्ञानिक एफ, जहाँ पे जो वेतनमान है ये एक लाख इकतीस हज़ार एक सौ रुपये रखा गया है। एक लाख इकतीस हज़ार एक सौ से लेके दो लाख सोलह हज़ार छः सौ रुपये रखा गया है यहाँ पे पेमेंट। इसके बाद यहाँ पे जो पद है ये एक है इंजीनियरिंग का। आयु सीमा जो है ये सी के लिए मतलब वैज्ञानिक सी के लिए पैंतीस वर्ष है और वैज्ञानिक डी के लिए चालीस वर्ष, जबकि वैज्ञानिक एफ के लिए पचास वर्ष रखा गया है। ठीक है, यहाँ पे जो अप्लाई करने का तरीका है ये आप recruitment dot D S T dot G O V dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हैं और इस विज्ञापन के प्रकाशन के साठ दिनों के अवधि के अंदर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। इसके बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला है। तो यहाँ पे चिकित्सा अधीक्षक रेडियोलॉजी एक पोस्ट है जिसके लिए पेमेंट रखी गई है साठ हज़ार से एक लाख अस्सी हज़ार। फिर है वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी, एक अनारक्षित और एक अनुसूचित जाति, जिसकी पेमेंट है पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये। वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी पैथोलॉजी की एक पोस्ट है, पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार पेमेंट है। वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी दो पोस्ट है यहाँ पे, पचास लाख से एक लाख साठ हज़ार पेमेंट है यहाँ की भी। इसके अलावा वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी यहाँ पे एक अनारक्षित पोस्ट है ग्रेड थ्री का। वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी शल्य चिकित्सा में एक पोस्ट है, वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी त्वचा रोग में एक पोस्ट है। इन सभी का जो पेमेंट है ये पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये रखा गया है, प्लस साथ में अन्य भत्ते भी दिए जाएंगे। आवेदन करने के लिए आप W W W dot H A L India dot C O dot in पर जा सकते हैं और जो अंतिम तिथि है ये चार नौ दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। इसके बाद गेट दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन, अभियांत्रिकी स्नातक अभिक्षमता परीक्षा। तो ये जो परीक्षा है इसके लिए नोटिफिकेशन निकाला है, इसको आवेदन जमा करने की जो तिथि है तो पोर्टल खुलेगा तीस अगस्त 2021 से और ऑनलाइन अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है ये चौबीस सितंबर रखी गई है 2021 की। और अवधि के लिए जो विलंब शुल्क के साथ लास्ट डेट रखी गई है ये एक अक्टूबर 2021 रखी गई है। चौबीस सितंबर तक अगर आप अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपको लेट फीस नहीं देना होगा। एक अक्टूबर तक अगर आप अप्लाई करेंगे चौबीस सितंबर से एक अक्टूबर, तो वहाँ पे आपको लेट फीस लगेगी। और जो परीक्षा की तिथि है ये पाँच छः बारह तेरह फरवरी को आयोजित की जाएगी 2022 में। इसके बाद आवेदन शुल्क की बात करते हैं तो सात सौ पचास रुपये यहाँ पे दिव्यांग अभ्यर्थी और जो एस सी एस टी के वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए रखी गई है। और बाकी जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं जनरल वाले उनको पंद्रह सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस रखा गया है। तो आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। इस हफ्ते जितने भी रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन आई थी सब मैंने कवर कर दी हैं। एक ये वीडियो हो गया, इसके अलावा मैंने एक लक्ष्य का भी वीडियो बनाया था, उसमें भी काफ़ी सारी वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन दी है मैंने। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।
और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि इस तरह की वीडियो आती रहती हैं जॉब से रिलेटेड। और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जैसे ही नई वीडियो आए आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए और आप टाइम रहते ही अपना जो तैयारी है एग्ज़ाम का वो शुरू कर सकें। इसके अलावा चैनल पे करंट अफेयर और जो इंपॉर्टेंट मैगजीन और न्यूज़पेपर हैं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इन सब का वीडियो भी अवेलेबल है, तो मेक श्योर उसे भी चेकआउट ज़रूर करिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you guys.